दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों, सही समय पर शादी ना होना खुद के लिए तो परेशानी देता ही है, साथ ही पेरेंट्स के लिए भी एक समस्या बन जाता है। आज हम आपसे बात करेंगे कि लेट मैरिज क्यों होती है और आखिर क्या कारण होता है लेट मैरिज का और उसका उपाय क्या है। दोस्तों, लेट मैरिज होना एक समस्या है और ये लड़कों के लिए इसकी कई वजह हो सकती है और कई बार करियर की वजह से और कई बार पारिवारिक जिम्मेदारियों की वजह से भी ये चीज़ लेट हो जाती है, शादी में डिले हो जाता है। लेकिन सबसे ज़्यादा समस्या आती है लड़कियों को लेकर। अगर लड़कियों की शादी लेट होती है तो उसकी चिंता लड़कियों को हो ना हो, लेकिन उनके पेरेंट्स को बहुत होती है। मतलब लड़का हो या लड़की, अगर शादी लेट होती है तो ये एक चिंता का, समस्या का मुख्य कारण होता है। शादी लेट होने के कई कारण हो सकते हैं। अब जैसे कोई मनचाहा रिश्ता नहीं आ रहा और या फिर लड़का और लड़की दोनों खुद मना कर दें, या फिर ऐसा है कि बात तो चलती है लेकिन किसी न किसी बात पर बात अटक जाती है। जैसे कि कोई लड़का लड़की के लिए लड़का मना कर दे या लड़का के लड़की के लिए लड़का मना कर दे, या फिर कोई फैमिली बैकग्राउंड ना मिलना, और भी अनेक समस्याएँ होती हैं जिसकी वजह से कि ये शादियाँ डिले हो जाती हैं, शादियाँ टूट जाती हैं। लड़के और लड़की दोनों के लिए ये एक अलग-अलग कारण होते हैं और अलग-अलग ग्रह जिम्मेदार होते हैं लेट मैरिज के लिए। लेकिन कुछ एक ऐसा भी ग्रह है, एक ऐसा बड़ा ग्रह है जो कि सभी के मंगल कार्यों को नुकसान पहुंचाता है। अगर वह कुंडली में या फिर घर के वास्तु में ठीक ना हो तो उस ग्रह के बारे में आप ज़रूर जानें, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण ग्रह है। इस ग्रह के बारे में हम वीडियो के अंत में ज़रूर बताएंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। वीडियो कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं लड़कियों की शादी की। आखिर क्या वजह है जो लड़कियों की शादी में लेट होता है, और अगर किसी लड़की की शादी नहीं हो पा रही तो उसका क्या कारण होता है। तो दोस्तों, लड़कियों की शादी में जो लेट होने का एक मुख्य कारण होता है, वो है गुरु बृहस्पति। जन्म कुंडली में अगर गुरु बृहस्पति कमज़ोर है तो निश्चित रूप से शादी लेट होगी। अगर जन्म कुंडली में वो ठीक ठाक है तो फिर हमारी कुछ आदतें ऐसी होती हैं जिसको हम करके खुद अपने बृहस्पति को ख़राब कर देते हैं, क्योंकि अगर बृहस्पति ठीक है, अच्छा है, तो फिर कोई कारण नहीं कि लड़कियों की शादी ना हो या फिर उसमें डिले हो। किसी भी कन्या के विवाह के लिए बृहस्पति मेन कारक होता है और उसकी पॉजिटिव स्थिति उस लड़की का समय पर विवाह भी कराती है। अब गुरु अगर खराब है तो उसके कई कारण हो सकते हैं। हम यहाँ आपको ज्योतिष के हिसाब से तो चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन ये तो पक्का है कि अगर किसी लड़की की शादी नहीं हो पा रही तो उसकी कुंडली में गुरु ज़रूर अशुभ होगा, खराब होगा, कमज़ोर होगा। अगर ठीक हो भी तो कुछ हमारी ऐसी आदतें होती हैं जो कि हम उन्हें अपना गुरु खुद ब खुद खराब कर लेते हैं। जैसे घर के रीति रिवाजों को ना मानना, बड़ों की बातें को ना सुनना और अपने कुल गुरु या फिर देवी देवताओं को भूल जाना, ये बड़े कारण होते हैं जिसके कारण हमारा बृहस्पति खराब होता है। अब पता कैसे चले कि हमारा बृहस्पति खराब है, तो इसके लक्षण होते हैं। अगर हमारे घर के बड़े बुजुर्ग हैं तो हमारा उनसे तालमेल ठीक नहीं बैठेगा, अगर गुरु हमारा ख़राब है तो। या फिर घर में बुजुर्ग तो हैं, सीनियर हैं, उम्र में बड़े हैं, लेकिन उनमें वो उम्र वाली समझदारी नहीं होती, उस तरीके की मैच्योर बातें वो ना करते हैं, ना समझाते हैं, ना समझते हैं। आप जो ये भी जान सकते हैं कि ये एक बड़ा कारण है गुरु के ख़राब होने का। लेकिन कुछ ये कारण तो ऐसे हैं कि हम इन्हें जान सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे अज्ञात कारण होते हैं जिन्हें हम नहीं जानते, जिसकी वजह से भी हमें पितृदोष लगता है, यानी हमारे गुरु खराब होते हैं। अब इसका एक वजह होती है कि हमारी जो पिछली दो तीन पीढ़ियाँ हैं उन्होंने हमारे कुल गुरु का अपमान किया हो या फिर घर के बड़े बुजुर्गों की अनदेखी की हो या उनका घोर अपमान किया हो, तो भी हमारा गुरु बृहस्पति खराब होता है। और ये एक नेगेटिव रिजल्ट देता है, खासकर लड़कियों की शादी के मामले में ये देरी ज़रूर कराता है। आगे हम गुरु के ठीक करने के उपाय भी बताएंगे, लेकिन अब हम आपको बता देते हैं कि यह तो लड़कियों की बात थी कि गुरु खराब है इसलिए उनकी शादी लेट हो रही है, डिले हो रही है, लेकिन लड़कों के साथ ऐसा क्यों होता है? तो लड़कों की शादी में डिले होने की मुख्य वजह गुरु नहीं बल्कि शुक्र होते हैं। जी हाँ, शुक्र ये न केवल प्यार और लग्जरी लाइफ के कारक होते हैं, बल्कि अगर कुंडली में शुक्र गड़बड़ हो तो लड़कों की शादी में ये अननेसेसरी देरी करवा देते हैं। ऐसे में लड़का कितना भी अच्छा हो, कितना भी कमाता हो, उसमें बहुत खूबियां हों, लेकिन लड़के वालों को, लड़की वालों को ये पसंद नहीं आता और वो रिजेक्ट करने के बहाने ढूंढते रहते हैं। अगर ऐसा है तो फिर उनमें कुछ लक्षण तो होंगे ही। तो हम आपको बताते हैं कि गुरु खराब होने के लक्षण क्या हैं। उनके लक्षणों में अगर हम बात करें तो अगर आपके घर में कोई महिला है तो वो उसकी तबीयत सेहत ठीक नहीं होगी, वो अक्सर बीमार पड़ जाती होगी। मतलब अगर घर की एक महिला का स्वास्थ्य ठीक होता होगा तो दूसरी महिला बीमार पड़ जाती होगी। अगर ऐसा है तो ये शुक्र के प्रभाव के कारण होता है। ये शुक्र आपके घर का कमज़ोर है, इसकी वजह से ये स्थितियां आती हैं। इसके साथ ही आपके चेहरे की आभा तेज को ये कम करता है, चेहरे में वैसी आभा नहीं होती जो पहले थी। इसके अलावा घर में गंदगी का सब माहौल रहता है, कुछ अफरा तफरी और कंजेस्टेड चीज़ें भरी हुई होती हैं जो कि ठीक चीज़ें अव्यवस्थित रहती हैं, व्यवस्थित नहीं रहती। तो ये लक्षण होते हैं शुक्र के खराब होने के। तो आपने जाना कि लड़के और लड़की दोनों की शादी में जो देर होती है वो आखिर किस वजह से होती है, इसके क्या कारण होते हैं। अब हम इसे ठीक करने के उपाय भी बताएंगे। तो सबसे पहले लड़कियों की बात करें तो गुरु को हम ठीक करने के लिए सबसे पहले जो मेन उपाय है, अपने कुल गुरु का सम्मान करें, उनकी सेवा करें। अब कई केस में ऐसा होता है कि हम अपने कुल गुरु को नहीं जानते, हमें नहीं पता होता कि हमारे कुल गुरु देवी देवता कौन हैं। तो ऐसे में आप किसी सिद्ध शिव मंदिर में जाएं और हाथ में जल लेकर महादेव को अपना गुरु माने और साथ ही ऐसा सोचें कि आप ही हमारे कुल के देवता हैं और साथ ही उन्हें कुछ भेंट स्वरूप उपहार भी देकर आएँ। ऐसा करने से आपके जो घर में कुल देवता, कुल गुरु की कमी थी वो पूरी होगी। ये बहुत ही सिद्ध उपाय है और गुरु को ठीक करने के लिए इससे बेहतर कोई उपाय नहीं हो सकता। अब बात लड़कियों की शादी में देरी की हो रही है तो गुरु तो अच्छा होगा इस इस उपाय से। तो इसके साथ ही आप दूसरा उपाय भी कर सकते हैं। इसमें आपको अपने मकान के घर का वास्तु ठीक करना होगा। इसके लिए आप अपने घर के नॉर्थ वेस्ट साइड यानी कि के आपका जो उत्तर पश्चिम का भाग है उसको आपको ठीक करना होगा। आप क्या करें, आप पीतल के किसी लोटे में किसी धर्म स्थल का जल भरकर उसे रख दीजिए, बस रख कर छोड़ दीजिए। इससे आपका गुरु मजबूत होगा और आपको पॉजिटिव रिजल्ट भी देगा। तीसरा उपाय है, अपनी जन्म कुंडली में जो लड़कियों की जन्म कुंडली है उसमें गुरु की स्थिति को देखें और उसका उपाय कराएं। इसके लिए आपको किसी एक्सपर्ट ज्योतिषी के पास जाना होगा। ये सब कारण ठीक होने पर कोई कारण नहीं जो लड़कियों की शादी में देर हो। तो दोस्तों, अब बात करते हैं लड़कों की शादी की देरी की। तो लड़कों की शादी के लिए हमें शुक्र को ठीक करना होगा। इसका सबसे सटीक और अच्छा उपाय है कि शुक्र को, शुक्र के लिए गाय को सबसे शुद्ध स्वरूप माना गया है शुक्र का, इसलिए प्रतिदिन गाय की सेवा करें। गाय को कुछ खाने को रोटी या फिर चा, अगर आप हफ्ते में एक बार या फिर शुक्रवार के दिन उनको हरा चारा खिलाएं, रोटी खिलाएं, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। शुक्र आपका मजबूत होगा और शादी में आ रही अड़चने दूर होंगी। नतीजा चट मंगनी पट विवाह होगा। अगर घर के वास्तु में कोई कमी होती है जिसकी वजह से घर का शुक्र खराब होता है, तो शुक्र की जो दिशा होती है वो होती है साउथ ईस्ट यानी कि दक्षिण पूर्व। ये जो दिशा होती है वो शुक्र की होती है, ये शुक्र की मानी जाती है। अगर वो खराब होगी, अगर खराब कैसे होगी, यहाँ पर कहीं कोई पानी का स्रोत होगा, भंडार होगा, जैसे कि घर की छत पर टंकी होगी जो साउथ ईस्ट में, या फिर प्यूरीफाई आपका आरओ वगैरह लगा होगा वो इसी दिशा में होगा, या फिर घर की बोरिंग जो होती है समरसेबल की, वो बोरिंग भी आपके साउथ ईस्ट स्थान पर होगी, जिसकी वजह से आपका शुक्र खराब होने लगता है। मन का मतलब शुक्र के खराब होने का मतलब होता है बरकत न होना, घर में लड़कों की शादी में अड़चने आना। तो आप हो सके तो इसके कारण का निवारण करें। अगर ऐसा हो सकता है तो वहाँ से पानी की व्यवस्था को आप हटा दें, नहीं तो एक अन्य उपाय है जिसे आप घर में करके, बहुत ही आसान सा उपाय है, ये बहुत कारगर भी होता है। आप क्या करें, जिस लड़के की शादी नहीं हो रही, डिले हो रही है, उस लड़के की एक सुंदर सी फ़ोटो लें, उसे घर के साउथ ईस्ट दीवार पर टांग दें फ्रेम में। यकीन मानिए ये ऐसा सटीक उपाय है जिसको करने से उसकी शादी में आ रही जो रुकावटें होंगी वो ज़रूर दूर होंगी। अब ये था लड़के और लड़कियों के बीच में, मतलब जो शादी में आने वाली जो समस्याओं के कारक ग्रह हैं उनके निवारण की, उनके उपाय की। लेकिन दोस्तों एक और अति महत्वपूर्ण और एनर्जी दायक ग्रह है जो कि ठीक ना हो तो समस्याएं दोनों के लिए पैदा करता है, और वो है मंगल। मंगल अगर घर का अच्छा ना हो, कुंडली का अच्छा ना हो, तो कोई भी मंगल कार्य आसानी से नहीं हो सकता। मंगल क्या है? मंगल है आपके घर की आग। आपके घर में जो गैस का चूल्हा है, आपके लिए उसको क्या करना है, आप उसके बर्नर को सही तरीके से साफ सुथरा रखिए, उसमें कोई गैस ब्लॉक ना हो, आग ब्लॉक ना हो, ऐसा सुनिश्चित आपको करना है, ऐसा इंतज़ाम करना है। बस आपका मंगल ठीक होगा और अच्छे परिणाम भी देगा। मंगल मजबूत होगा और इससे आपके जो भी मांगलिक कार्यों में अड़चने आ रही हैं वो दूर हो गई। नतीजा घर में शुभ विवाह। तो दोस्तों आज हमने जाना कि आज की वीडियो में ये जाना कि लड़के और लड़की दोनों के लिए आखिर कौन-कौन से ग्रह हैं जो कि लेट शादी के लिए जिम्मेदार होते हैं और उनका उपाय क्या है। अब मिलेंगे आपसे नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलेंगे अगली नई वीडियो के साथ, तब तक जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, हर हर महादेव।